नमस्कार प्रणाम आप सभी सहारा इंडिया निवेश को एवम जमा करता हूँ बगकार करता हूँ का हारदिक स्वागत करता हूँ एक और नई वीडियो में आपके अपने युटूब चैनल इनफार्मेसन विध पीके पर मैं हूँ पिंको कुमार प्रजापत और आप देख रहे हैं इनफार्मेसन विध पीके हमारे जितने भी सहारा से पीडित निवेश करता बंधू सभी लोग लगातार कई कमेंट्स कर रहे हैं कि सहारा इंडिया का भुकतान कम मिलेगा कोई क्लियर फिक्स डेट बताईए और साथी साथ सहारा बंधू सहारा रिफंड पोर्टल की और से एक काफी बड़ा अपलेट आया हुआ है आप सभी निवेश करताओं के लिए आप मेंसे जिन लोगों ने भी सहारा रिफंड पोर्टल पर अपना आबेदन किया है क्लेम किया है और आपका पैसा अभी तक नहीं मिला हुआ है ऐसी इस्थित में इस वीडियो को देखना आपके लिए बेहत जरूरी रह सकता है देखे दोस्तों सहारा रिफंड पोर्टल से जो अपडेट आई हुई है उसकी चर्चा मैं इस वीडियो में करने बाला हूँ हमारे पास बहुत से डियम आते रहते हैं बहुत से मैस्जेस आते रहते हैं बहुत से कमेंट्स आते रहते हैं उन्हीं के माद्द्यम से मैंने सोचा आज कि इस वीडियो को आप सभी लोगों को सेर करूँ तो बने रहेगा वीडियो में तक वीडियो काफी important एवं खुसखबरीदार रहने बाला है जैसा कि आप लोगों ने हमारी वीडियो का thumbnail और title देखी लिया होगा उसी के according आज का पूरा वीडियो रहने बाला है और हाँ साथ ही साथ आप लोगों को बता दें आप मेसेज जिन लोगों का भी भुकतान पॉर्टल के माध्यम से फर्ष्ट फेज में या सेकेंड फेज में हुआ है और फर्ड फेज के लिए आप लोग इंतजार कर रहे हैं तो उनके लिए भी आज का वीडियो important रहने बाला है हमारे पास परसों की डेट में एक कमेंट साया हुआ था कि फर्ड फेज का भुकतान कब होगा तो उसी के उपर आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप से एक छोटा सा अनुरोध है यदि आप हमारे यूटूब चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हूँ या पहली बार विजिट किये हूँ तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली समस्त वीडियो का नोटिफिकेशन सर प्रथम आपके पास पहुं सके तो सहारा बंदू हम आपका समय नबेश्ट करते हुए सीधे वीडियो को यहीं से हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों सहारा बंदू आप सभी को मालूम है सहारा रिफंट पोर्टल की सुरुवात मार्च महीने से हुई थी मार्च 2023 से सभी को मालूम है मार्च 2023 से माननी साइकारता मंतरी या कह सकते हैं ग्रह मंतरी अमिस साहजी के द्वारा सहारा रिफंड पोर्टल लाया गया था और पोर्टल की सर्त इन्होंने रखी थी कि जो भी निवेस करता इस पर आबेदन करेगा या कलेम करेगा उसका भुकतान 45 दिन के अंदर या फिर 45 दिन के बाद में हो जाएगा थोड़ा समझिएगा ध्यान से यह मैं सोचिएगा पुरानी वीडियो वता रहे हैं ऐसा नहीं है दुस्तों तो हम लोगों ने जो है 18 जुलाई से इस पर जो है अपना आबेदन करना स्टार्ट कर दिया धीरे धीरे जैसे ही आबेदनों की संख्या बढ़ती गई आबेदनों की संख्या एक लाग के पार हो गई लगभग 20 दिन के बाद में सभी निवेसक बंदू के पास उनके मोबा पर डेफिसेंसी का मैसेज आना स्टार्ट हो गया लगभग लगभग 80-90% लोगों का डेफिसेंसी कम्निकेटर का मैसेज आया CRCS के द्वारा छोटी-छोटी कमिया निकाल कर हमारे आबेदन को रिजेक्ट किया गया लेकिन जो बचे हुए लोग थे 10-20% जो कुछ बचे 10-20 परसेंट लोग उनका भुक्तान पोर्टल के माध्यम से हुआ 10,000 रुपिया 1st फेज में और 2,000 रुपिया इस प्रकार से भुक्तान 1st फेज और 2nd फेज का हुआ जिन लोगों का 1st फेज और 2nd फेज हो गया है 3rd फेज के लिए इंतिजार कर रहा है हमारे पास एक भाई सा आप में कमेंट भी किया था कि थर्ड फेज बालों का भुकतान कब होगा तो दोस्तों आपको बता दें आप मेंसे जिन लोगों का भी थर्ड फेज का भुकतान नहीं आया हुआ है थर्ड फेज का इंतिजार कर रहे हैं तो आप लोगों को मैं बता दूं आपका थर्ड फेज पोर्टल पर लिखा हुआ है चुनाव से पहले अब भुक्तान मिलने की कोई भी उमिद नहीं है जो है चुनाव से पहले भुक्तान मिलने की कोई उमिद नहीं है हाँ यह है कि जिन लोगों का डेफिसेंसी कम्मिनिकेटर हटा है जिन लोगों का डेफिसेंसी कम्मिनिकेटर लगता है यानि कि क्लेम प्रोसेड में लग गया है उनका भुकतान जल्द ही होने वाला है जिन लोग का क्लेम प्रोसेड लगा है उनका भुकतान होने वाला है और जो लोग थर्ड फेज के लिए इंतिजार कर रहे हैं बोलो वहिया थर्ड फेज के लिए इंतिजार न करें क् चुनाव से पहले कुछ होने वाला नहीं है आचार सहिता लगी हुई है लगाता चुनाव प्रचार हो रहा है तो इस कारण से थाड़ फेजवालों का भी भुक्तान नहीं होगा और जो है दोस्तों आप लोगों का भुक्तान तो फसा हुआ है और भाजपा कार्याले से फोन भी आने लगे हैं निवेसकर्ताओं के पास आम जनता के पास अपने अपने बिकास की योजनाय बता रहे हैं इस से आपको लाब हुआ या नहीं तो हमारे बहुत से निवेसक बंदू उनसे सवाल करते हैं कि सरपरतं हमारा ये मुद्दा है सहरा इंडिया मामले का इसमें लोग क्या करें, जब तक हम लोग का भुकतान नहीं, तब तक हम लोग करेंगे मतदान नहीं, इस प्रकार से साप सीधा जबाब दे रहे हैं, जैसा कि हमने प्रीविलिस वीडियो में आप सभी को बताया भी था, दिखाया भी था एक वीडियो क्लिप के माध्यम से, जिन लोगों नहीं देखा है वो लोग जाकर के प्लेलिस्ट में आल्रेडी वीडियो बना हुआ पड़ा है आप लोग देख सकते हैं तो इस प्रकार से आज की इस वीडियो को हम आप लोगों के समझ लेकर के आये हुए थे जो सहारा रिफंड पोर्टल से अपडेट आती रहती है उसकी जानकारी में आप सभी को देता रहता हूँ तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बाक्स में जरूर लिखें और बहुत से हमारे ऐसे निवेसक बंदू हैं कुछ लोग वीडियो आधा दूरा देखते हैं और स्क्रिप करकर वीडियो देखते हैं वीडियो समझ में नहीं आ वीडियो को भी यहीं पर इंड करते हैं और मिलते हैं फिर नेस्ट नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद नमस्कार दोस्तों जय जबान जय किसान